Good evening everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime Teams में। ICC men's T20 world cup qualifiers Europe के जो चल रहे हैं वो हम कवर कर रहे हैं। मैच नंबर वन जो जर्मनी वर्सेस जर्सी के बीच में है, उसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है, जिसने नहीं देखा है प्लीज़ गो एंड वॉच। और जो चैनल पर नया है चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस नॉलेज से भरे हुए, रिकॉर्ड से भरे हुए आपके लिए हर मैचेस के लिए आते रहते हैं। प्लस आपको जो Final Teams हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है जिसका नाम है Prime Teams, comment section description में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाना, लिंक पर क्लिक करना, एक ग्रुप खुलेगा, चैनल खुलेगा आपके सामने Prime Teams नाम का, सात हज़ार के आसपास मेंबर्स हैं, वो ज्वाइन कर लेना, सारी चीज़ें आपको आगे की वहाँ पता चल जाएगी। ठीक है, इस वीडियो का एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले C S K versus R, C S K versus K K R का जो फाइनल है I P L का, उसका वीडियो भी चैनल पर अपलोडेड है, जिसने वो नहीं देखा वो देख लो। उस वीडियो में दस हज़ार रुपये का गिव अवे है, तो वो मिस मत करना। ठीक है, match number two Italy versus Denmark start करते हैं। वेन्यू कौन सा है? वेन्यू सेम है जहाँ पे जर्मनी और जर्सी का मैच होने वाला है, Desert Spring cricket stadium Almeria. Date and time पंद्रह अक्टूबर को शाम को छः बजे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाना है। अपडेट्स आनी इस मैच के लिए चालू हो जाएगी। वेदर 24 डिग्री सेल्सियस है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, स्पेन में हमेशा वेदर खुला रहता है। वेन्यू एंड रिसेंट मैचेस की बात करोगे, टोटल पाँच टी ट्वेंटी यहाँ हुए, चार बार जो चेजिंग टीम है वो जीती है, यानी सेकंड इनिंग में जो टीम बैटिंग करी है चार बार वो जीती है। अब ये मैच किसका है? यहाँ पे जर्मनी और स्पेन ने ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल अभी तक खेले हैं, तो आपको italy या फिर डेनमार्क का कोई रिकॉर्ड दिखेगा नहीं, इस वेन्यू स्पेसिफिक हम बात कर रहे हैं। स्क्वाड्स की बात करोगे, italy के स्क्वाड की अगर मैं बात करूँ तो गैरेथ कालबर्ग इनके कैप्टन हैं, जे डनबैच इंग्लैंड इंटरनेशनल बॉलर रहे हैं अगर आपको याद हो तो, मथुमा जॉर्जन, फिर ग्रांट स्टुअर्ट न्यूजीलैंड के इंटरनेशनल प्लेयर है अगर आपको याद हो तो, यही है, है ना। फिर गैन प्रेरियो मेदा है, लो है, मनप्रीत सिंह है, निकोई लेनार्ड स्मिथ है, जॉय परेरा है, सर्जियो मीदा है, आमिर शरीफ इनके सबसे experience player, Aamir Sharif, Dernbach, Kyle Gareth Burke plus Grant Stewart, ये चार जो है पिलर हैं italy men's squad cricket team के। ठीक है, जिनको नहीं पता उनको ऑलरेडी बता चुका। अब प्रोबेबल इलेवन की बात करोगे italy की तरफ से क्या हो सकती है, तो निकोलाई स्मिथ और आमिर शरीफ ओपन करेंगे। आमिर शरीफ बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, हर मैच में आपको run plus wicket, run plus wicket बना के देते हैं। आमिर शरीफ मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। आ, बाकी अगर मरागे पहले बैटिंग करते हैं तो फिर आपको इनको लेना है, अगर सेकंड बैटिंग करते हैं तो फिर आपको नहीं लेना है। ठीक है, फिर जियान मियादे हैं, जेमी ग्रासी हैं जो ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं, जॉय परेरा हैं एज एन ऑलराउंडर खेलते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं, फोर्टी थ्री वन विकेट, एक विकेट, चौवन रन, पैंतीस रन, तेरह रन, एक विकेट। रिसेंट स्कोर आपको बता रहे हैं कितना बेहतरीन ये प्लेयर है। उसके बाद बारी आती है गैरेथ बर्ग की। जब टीम मुश्किल में होती है ना तब गैरेथ बर्ग the captain का रोल प्ले होता है, क्योंकि ऊपर इतनी बढ़िया बैटिंग लाइनअप है कि नीचे से ज़रूरत ही नहीं पड़ती गैरेथ बर्ग को कभी कुछ करने की। आठ रन, एक विकेट, इकतीस रन, ये सारे मुश्किल मैचेस में गैरेथ बर्ग ने करके दिया है। फिर आते हैं ग्रैंट स्टुअर्ट, बहुत ही बेहतरीन बॉलर, आपको पता है न्यूजीलैंड के लिए इन्होंने क्या किया है, तीन विकेट, तीन विकेट, सात विकेट, एक विकेट, रन बेशक उतने नहीं निकल रहे हैं क्योंकि जैसा मैंने सेम सिनेरियो बताया कि ऊपर बैटिंग इतनी अच्छी है कि इन सब तक बैटिंग आ ही नहीं पाती है। तो ग्रैंट स्टुअर्ट हाउएवर आपको लिए हर मैच में बॉलिंग से विकेट जरूर निकाल के दे रहे हैं। एम ए गे की बात करोगे, एमिलियो गे की, तो चालीस रन, बारह रन, दो run, zero, eighty four as an batsman खेलते हैं। अगर जल्दी विकेट गिरते हैं तो इनको प्रमोट किया जाता है। इनके जो कीपर हैं डी लो, आ, ये इनका कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं कुछ खास। अब देखो दस नंबर पे अगर कीपर दिया है तो बैटिंग तो इनसे करवाते नहीं होंगे।
स्पेसिफिकली एज अ कीपर ही खेलते हैं। फिर है मनप्रीत सिंह जो लास्ट पाँच मैचेस में एक बार फिफ्टी बना चुके हैं, तो ठीक ठाक बैटिंग ये कर लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये प्लेइंग इलेवन में आपको पूरे स्क्वाड के जो है रिकॉर्ड बता दे रहा हूँ, प्लेइंग इलेवन में जो भी आएंगे वो अपन अलग से डिसाइड करेंगे। जैसे बलजीत जी बलजीत सिंह यहाँ बारह नंबर पर दिया है, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, खेलेंगे, तो ये सारे स्क्वाड का मेरे को आपको डेटा बना बताना था, वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। चौवन रन जीरो विकेट, बासठ रन, नाइन रन एक विकेट, एक विकेट, बारह रन एक विकेट, तेरह रन, इनके रिसेंट स्कोर बहुत लाजवाब हैं। बलजीत सिंह, ग्रैंट स्टुअर्ट, ऊपर से देखा अपन ने आमिर शरीफ, ये तीनों आपकी टीम में होने चाहिए। इसके बाद जसप्रीत सिंह है जो हर मैच में विकेट लेते हैं, देखोगे दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, हर मैच में विकेट दिख रहे हैं। Madhupa Fernando as an allrounder, wickets plus run her match में आपको दे देंगे। ये बात हुई italy के स्क्वाड की। italy की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, रिसेंट मैचेस में क्या किया है, आ, क्या रिसेंट स्कोर्स हैं, सब कुछ मैंने आपको बता दिया, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स भी बता दिए। चलते हैं अब अपन थोड़ी सी जो इनसे वीकर टीम है उनकी तरफ। अच्छा, उस टीम की तरफ जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ऑल ओवर जो इनके रिकॉर्ड है ना वो यहाँ पे लिख के रखे हैं आपके लिए। आमिर शरीफ जैसे सत्रह इनिंग्स के लिए चार सौ पैंतालीस रन बनाए, ये टी टेन के रिकॉर्ड है, ठीक है, छब्बीस के एवरेज के साथ। फिर आते हैं बलजीत सिंह, दो सौ अट्ठासी रन इन्होंने बनाए। नीचे चल के देखा अहमद ने दो सौ इकतालीस रन बनाए सोलह के एवरेज के साथ। इमरान शेख और हमीद जो अभी स्क्वाड में नहीं है उन्होंने भी ठीक ठाक परफॉर्म किया है। नीचे चल के देखो बॉलिंग से किसने अच्छा किया है, तो बॉलिंग से सत्रह विकेट आमिर शरीफ जैसे बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं। अठारह विकेट कोसाला ले चुके हैं, बलजीत सिंह दस विकेट ले चुके हैं, अठारह सिंह जसमीर सिंह ले चुके हैं, जैसे मैंने बताया था इनको ड्रॉप नहीं करना है। नौ विकेट पॉल ले चुके हैं, सात विकेट इमरान ले चुके हैं। ये प्लेयर्स हैं जो बैटिंग बॉलिंग से कंट्रीब्यूट करते हैं italy के लिए। आ, ये चीज़ें थी, है ना। अब डेनमार्क के स्क्वाड की तरफ चलोगे तो शांगीव की आपको देखेंगे कि ये इनको कैप्टन बनाया गया है शांगीव को। फिर है लक्की मलिक, ज़मीर खान, दिलवर खान, बिलाल अहमद, मूसा महमूद, सूर्या, अबसार खान, अनीक उद्दीन, सकीरुल्लाह साफ़ी, बशीर शाह, सफ़ी अहमद, अमजद खान और फेडरिक क्लोकलर। यह है इनका स्क्वाड। प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है वो मैं आपको बता देता हूँ। शंगीव देखोगे उतना खास कुछ परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन हाँ बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। अंतीक उद्दीन तेईस रन जीरो विकेट, पाँच रन जीरो विकेट, तैंतालीस रन जीरो विकेट, पाँच रन एक विकेट। साफ़ी का कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं। ज़मीर खान की बात करोगे लास्ट पांच मैचेस में उनका ये स्कोर रहा है। आफ्ताब महमूद का कोई रिकॉर्ड आपके पास है नहीं। दिलवर खान की बात करोगे बैटिंग बॉलिंग इंटीग्रल पार्ट है आ, इस टीम का। सफ़ी अहमद आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे देते हैं, स्पिन डालते हैं, जो टी टेन फॉलो करता है उनको पता होगा। फेडरिक क्लॉकर जो इनके विकेट कीपर भी हैं, जो पहले कैप्टन थे, अभी चेंज कर दिया गया है, शैंगवी को बना दिया गया है, आ, उनका भी कुछ खास डेटा अवेलेबल नहीं है। बशीर शाह बॉलिंग से बात करोगे हर मैच में विकेट लिए हैं। अफसार खान के रिकॉर्ड ये हैं, लकी अली के रिकॉर्ड ये हैं और सूर्या आनंद के रिकॉर्ड ये हैं। तो पूरी की पूरी टीम देखो कुछ खास किया नहीं है, ना ही हमें रिसेंट कुछ स्कोर्स मिले हैं। तो अपन क्या करते हैं, अपन चलते हैं, देखो ऐसे ही तो मैं आपको जाने दूंगा नहीं, अगर स्टैट्स के लिए आप वीडियो देख रहे हो आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। लास्ट पाँच में चाहे कुछ नहीं मिल रहा हो, अपन इनके ओवरऑल रिकॉर्ड जो है वो खंगालते हैं। ये रहा इनके ओवरऑल रिकॉर्ड। देखो तो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी इन्होंने अभी तक मतलब बहुत नई टीम बनी है तो क्या ही खेला होगा, उसमें भी आप देख लो गिने चुने जो नाम आपको दिख जाएंगे। अट्ठाईस रन शाह के दिख जाएंगे, बाईस हैल के दिख जाएंगे, जो इनके शैंगवी हैं उन्होंने एक मैच खेला है, छः रन बनाए डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में। विकेट की बात करोगे तो किसी ने अभी तक खास विकेट लिया नहीं है। जैसा मैं बता रहा था कि क्लॉकलर जो उनके विकेट कीपिंग सेक्शन में दिए वो बॉल भी डाल देते हैं कभी कभी, तो इन चीज़ से थोड़ा सा आपको सावधान रहना है, है ना। अब एक चीज़ आपको क्लियर दिख रही है कि यहाँ से डेनमार्क उतनी वीक दिख रही है और italy जो है बहुत कंपैरेटिवली स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो लास्ट सीजन इनका ना एक मैच हुआ था हेड टू हेड, वो भी यूरोप क्वालिफायर्स का ही था, उसकी समरी मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो गाइज़ ये है उस मैच की समरी जो लास्ट सीजन इनके बीच हुआ था 2020 में। देखोगे तो डेनमार्क यहाँ तीस रन से जीता था, लेकिन डेनमार्क के पास तब प्लेयर्स थे अच्छे खासे, हमीद शाह, रिजवान महमूद, जीशन शाह, ये इस साल नहीं खेल रहे हैं तो फिर इनको लेने का कोई वो तुक बनता नहीं है। बलजीत सिंह ने चार विकेट लिए थे जैसा मैंने बताया। इस तरफ से जसप्रीत सिंह विकेटलेस नहीं जाते हैं, वो चीज़ है। बैटिंग से जी मियादिन, जियान मियादिन ने रन बना दिए थे, निकोलस मियालो, माइकल रोज के रन थे। इधर से ओलिवर हार्ट के विकेट थे और बशीर शाह जो अभी हैं स्क्वाड में अच्छा करते हैं, दो विकेट इनके पास थे। लेकिन इस साल italy की टीम बहुत स्ट्रांग हो गई है, जे डेनबेक की वजह से, ग्रैंड स्टुअर्ट की वजह से, बलजीत सिंह तो थे ही, लेकिन ये जो दो प्लेयर्स आए ना बहुत बढ़िया खेलते हैं। ये चीज़ हुई है italy के लिए। तो इस साल जो है italy फेवरेट्स मान के अपन टीम बनाएंगे। देखो dream11 team क्या बन रही है। Dream11 team में मैंने अभी के लिए ग्रैंट स्टुअर्ट, आमिर शरीफ, जे डनबैच, इन तीनों, ये जो तीन पिलर्स हैं इस टीम के, तीनों को लिया है। उस तरफ से मैंने जीशन खान को ले लिया है, क्लॉकलर को ले लिया है, यहाँ से बशीर शाफी को ले लिया है, इधर से फर्नांडे को ले लिया है, ग्रासी मैंने एक एक्स्ट्रा बैट्समैन रखा है, प्लस परेरा, यहाँ से खान लिया है, यहाँ से खान लिया है, ठीक है। तो तीन खान, जेड खान, डी खान, ए खान, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है किस तरफ से, डेनमार्क की तरफ से, और इनके कीपर क्लॉकलर जो बॉलिंग भी कर सकते हैं, ये चीज़, प्लस बशीर शाह। ये मैंने लिया है किस सिनेरियो से कि डेनमार्क अगर पहले बॉल डालता है तो यहाँ से ग्रैंड स्टुअर्ट और आमिर शाफी शरीफ को आपको जो है सीवीसी करना है। बहुत बढ़िया प्लेयर्स हैं दोनों के दोनों। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो Grant Stewart plus Jade Dunbach, इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन आपको ट्राई कर लेना है। बाकी प्लेइंग इलेवन आने के बाद क्या क्या चेंजेस अपन कर सकते हैं टीम में, वो मैं आपको बता दूंगा कि क्या हो सकता है। जैसे जीशन शाह खान, जैसे कि लास्ट मैच जब खेला था इन्होंने पचास रन बनाए थे, वो अगर आते हैं तो मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि ऑफिशियल स्क्वाड जो है ना, जो इन्होंने अभी अनाउंस किया है उसमें देखोगे तो जीशन शाह खान आपको कहीं से कहीं तक दिखेगा नहीं, लेकिन जब आप खोल के देखोगे Dream11 तो आपको दिख रहा है जीशन शाह। तो यही एक थोड़ा सा कंफ्यूजन है जो प्लेइंग इलेवन जब कल आएगी तो बिल्कुल दूर हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको फाइनल टीम दे दूंगा। कहाँ दूंगा? सिर्फ और सिर्फ हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसके लिंक कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए, सारे स्टैट्स के लिए जो मेहनत करी उसके लिए एक लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ कैसा लगा। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। इससे पहले का जो मैच है जर्मनी वर्सेस जर्सी, उसमें तबाही रिकॉर्ड्स हैं, सारे रिकॉर्ड्स मिले हैं, वो ज़रूर जाके देखना। आ, उसके बाद आपको फाइनल teams के लिए, जैसा कि बार बार बता रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल पे आना ही पड़ेगा। तो मैं मिलूंगा आपको अब टेलीग्राम चैनल पे, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best और ऑल द गुड लक आपको आईपीएल के फाइनल के लिए और इन दो यूरोप के क्वालिफायर्स के लिए।